आप सभी का फिर से एक बार स्वागत है आज के इस वीडियो में मैं आपको कुछ डिजाइनर कुर्थी के पैटर्न बताऊंगी जिससे कि अगली बार जब भी आप अपने कुर्थी को डिजाइन करना चाहें या अपने टेलर को कपड़ा देना चाहें तो आप इन सारे डिज जरूर नजर में रखें तो चलिए शुरू करते हैं जो आपकी साड़ी है जिसमें बॉर्डर है तो आप इसको इस तरह से सर्कल स्कूर्ट में के पैटर्न में आप कट करें और बीच में से इसको एक स्लेट दे और आप उसी स्लेट को इस तरह शोल्डर के उपर बॉर्ट करके पहन सकते हैं यह डिजाइन है जो बहुत ही ओज़ी है और इसे आप प्लेन कुर्टी के साथ वीर कर सकते हैं बुर्ट के उपर आप स्टरह का श्ञालिश साड़ी का जो के बना के पहनेंगे तो एक तो आपका फिगर भी इसमें छुपएगा और उपर से एक नया trendy look देगा आपके plain कुर्ती को इसी pattern में आप बीच में जो है वो lace भी attach कर सकते हैं और कुछ buttons भी लगा सकते हैं पोटली buttons भी use कर सकते हैं तो यह आपका जो है वो closed cape कुर्ती जैसा बन सकता है इस ruffle pattern को मैंने पुरानी वीडियो में बताया हुआ है तो आप उस वीडियो से refer करके भी यह pattern try कर सकते हैं इसमें भी नीचे की तरफ ruffles आते हैं तो इसमें भी आप वो circle skirt में काटना पड़ेगा बस नीचे का जो portion है वो थोड़ा सा नुकीला रहेगा तो इस टाइब का आपका pattern आ सकता है साडी से आप साडी से plain अनारकली कुड़ती बना सकते हैं और उसके उपर इस तरह का एक cape डिजाइन करके इसमें golden जो patchwork होते हैं market में मिलते हैं वो add कर सकते हैं golden color की laces add कर सकते हैं तो plain साडी का यह बहुत अच्छा reuse हो सकता है जो silk के long gown होते हैं उसके उपर भी आप इस तरह का एक cape बना सकते हैं साडी की मदद से जो साडी की border होती है वो आप अलग से काट के neck line में लगा दें और नीचे जो cape का bottom hem line है वहाँ आप attach कर सकते हैं net की जो साडी होती है उससे भी आप इस तरह का cape और कुर्टी दोनों बना सकते हैं और जो net की साडी में नीचे border होती है वो heavy ही होती है generally तो उससे आप इस तरह का एक अनारकली pattern का कुर्टी बन वाले और उसके बाद जो बचा हुआ lace का fabric होता है उसको आप cape में लगा सकते हैं bottom की तरफ जो daily wear cotton synthetic mix साडी होती है border वाली उससे भी आप इस तरह का एक cape कुर्टी बना सकते हैं बहुत ही funky लगता है और इसे आप jeans के साथ wear कर सकते हैं plain जो georget या chiffon की साडी होती है वो बहुत light weight होती है तो उससे भी आप इस तरह का cape कुर्टी ट्राइ कर सकते हैं यह double layered में है और इसमें ruffle pattern ही use किया गया है bottom को cut करने के लिए और off shoulder दिया गया है और इसी कुर्टी को आप इस तरह के tassels और buttons लगा के कुछ dories लगा के decorate भी कर सकते हैं तो plane जो कुर्टी है अगर आपको नहीं पहननी तो आप इस तरह की cape कुर्टी एक नया pattern में create कर सकते हैं तो I hope यह कुछ designs आपको अच्छी लगी होंगी cape कुर्टी बना कर जरूर एक बार try करें और कैसी लगी video comment section में जरूर बताएं हम फिर मिलेंगे अपनी अगली creations में तब तक के लिए शुक्रिया तो friends यह थे कुछ designing ideas अपने फैप्रिक को और अच्छा बनाने के लिए अगर आप इसी तरह के और designs या कुछ different designs देखना चाहते हैं तो comment section में जरूर शेयर करें और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्स्राइब ने किया तो सब्स्राइब कर लें और इस bell icon को भी click कर दें वीडियो देखने के लिए शुक्रिया